फिल्म जज्जमेंटल है क्या के चल रहे विवादों के बीच कंगना रनौत की एक और फिल्म धाकर का पोस्टर रिलीस किया गया है जहां एक्शन त्रिलर फिल्म धाकर के पोस्टर पकंगना फुल एक्शन मूल में दिख रही है उनके दोनों हाथों में गन दिख रहा है वही इससे पहले उनका ये अफतार पहले कभी नहीं दिखा है निर्देशक रजनीश रेजी घई निर्देशित फिल्म धाकर की शूटिंग अगले साल की शुरुवात में की जाएगी जिसे साल 2020 में दिवाली के मौके पर रिलीस करने की तैयारी चल रही है धाकर फिल्म को लेकर कंगना ने बीते दिनों बताया था कि मेरा करियर केवल मेरा सफर नहीं है बलकि ये इंडियन सिनेमा का भी सफर है क्योंकि ये बॉलिवुड की पहली और अपनी तरह की महिला परधान एक्शन फिल्म है इस फिल्म को बड़े पैमाने पर बनाई जा रही है जिसे फेस्टिवल सीजन में रिलीस किया जाएगा वहीं कंगना ने ये भी बताया कि ये हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसमें काम करने का मैं और इंतजार नहीं कर सकती इसके अलावा निर्देशक रेजी का भी मानना है कि कंगना रनौन फिल्म धाकर के लिए परफेक्ट है इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है नीची दिये के कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं बॉलिवड की सभी चटपटी और मज़िदार खबरों को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमारी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकॉन पर क्लिक करें